वह यह उकात मेरा है, भूल गया अपनी उकात? कहां से आया? कौन से शहर से है? क्या रंग या तेरा? क्या शकल है तेरी? कौन सा जेंडर है तेरा? कौन सी कास्ट है तेरी? भूल गया सब? वह हमारे बीज में पला बरादू? हम से उपर कहां चला जाएगा? अकाथ से बाहर नहीं जा रहा है, गिरेगा, जाद ही उड़ रहा है, गिरेगा, अरे है नहीं इसमें, फेंक रहा है तो यह उकाथ है क्या, उकाथ ना एक लाइन है जिससे अगर आप उबर चले जाते हैं तो आपकी ग्रोथ होती है और जब यह growth आती है आपकी life में बहुत लोगों की फटती है और जिनकी फटती है आपकी growth में limitations लगाना शुरू कर देते हैं आपको आपकी अउकात याद दिलाना शुरू कर देते हैं पर जब यह लोग आते हैं तो हमारे उपर एक effect रहता है इनका ठीक है जब यह लोग हमें खीजना शुरू कर देते हैं हमारी growth पर limitations लगाना शुरू कर देते हैं तो हमारी कही न कही growth रुकना चालू हो जाती है क्योंकि हम इन पर बहुत ज़्यादा अपना focus डाल देते हैं हम अपने main goal से हटके हम साले इन चूतियों पर अपना focus जमा कर देते हैं पर इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ऐसे कौन से चूतिय हैं जिन से आपको दूर रहना है इन चूतियों को कैसे पहचानना है सबसे बड़ा ऐसा चूतिया आपकी life में कौन है जो आपकी growth रोक रहा है तो मैंने बहुत सही pattern मनाया अपनी life से अपने आसपास के लोगों की life से मैंने उनसे बात की अपनी life में जहांका तो मैंने एक pattern निकाला जिस से नहां उस इनसान को ढूंड सकते हैं जो आपकी growth में limitation लगा रहा है तो उस इनसान को जानने के लिए और उसको अपनी life से बाहर निकालने के लिए ये वीडियो में मेरे साथ आखरी तक जोड़े दाईएगा वेल्कम बैक टू यूर फीवरेट चैनल द अभिनव जै तो ये स्टोरी है न्यू यूर के एक MNC की जहां पर यूनीक सा funeral organize किया जाता है तो जब उस सुभा employees पहुंचते हैं आफिस में तो उनको एक notice दिया जाता है उस notice में लिखा होता है कि आपके लिए एक good news है और आपके लिए एक bad news है good news यह है कि जो इनसान आपकी इतने सालों से growth रोख राता उसका पता लग चुका है but sad news यह है कि कल रात को ही उसकी death होती everyone is shocked, everyone is sad कि उनका एक colleague उनके बीच में नहीं रहा but everyone is also curious to know कि ये इनसान खा कौन इतने सालों से ये उसको ढूंड रहे हैं, blame कर रहे हैं बट ये इनसान है कौन, तो उनको जानना था कि इनसान कौन है तो उस दुपहर को office में उसका funeral अरेंज किया गया था तो सब जब वहाँ पहुंचते हैं, सब ही यही बात कर रहे हैं कौन है ये कौन है, कौन है ये इनसान इतने सालों से चिपके बैठा था आज हमारे बीज में नहीं रहा, बट ये है कौन तो उसका coffin पढ़ा होता है, तो बारी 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 ना वो एक एक करके उस coffin में जाते हैं उसकी शकल देखते हैं and everyone is shocked कि ये इनसान है, ये इनसान हमारी ग्रोथ रोख रहा था ये कैसे हो सकता है, ये हमारी ग्रोथ कैसे रोख सकता है वो coffin में एक mirror लगा उता है, yes, एक mirror बारी बारी हर एक employee जब जाता है, तो वो अपनी शकल देखता है side bag note पड़ा होता है जहां पे लिखा होता है कि कोई भी अगर आपकी growth रोख सकता है ना तो वो आप खुद है कोई भी अगर आपकी growth में limitations लगा सकता है ना तो वो आप खुद है अब देखिए ऐसा ही होता है मला हम blame कर रहे हैं अपने bosses को industry को अपने parents को जितना मर्जी blame कर लें but at the end आपको अपने actions की responsibility खोदी लेनी पड़ेगी सारे excuses से हटके आपको results produce करने पड़ेंगे तभी लोग आपको like करेंगे जब हम fail होते हैं ना जब हमें वो success नहीं मिलता जो हमें लगता है हम deserve करते हैं तो हम क्या करते हैं हम blame करना शुरू करते हैं हम blame करते हैं अपने parents को अपने friends को इस industry को अपने bosses को इस recession को इस depression को इस pandemic को तकरीबन सब को तकरीबन हर एक चीज़ को हम blame करते हैं सिवाए एक चीज़ के सिवाए एक इनसान के वो इंसान है आप खुद याद रखिए अगर चीजों को बदलना है न तो आपको अपनी जॉब चाहिए नहीं करनी है आपको अपने फ्रेंड्स चाहिए नहीं करनी है आपको अपनी कंपनी चाहिए नहीं करनी है आपको शुरुवात करनी है खुद से आईए मेरे साथ repeat कीजी ये अगर करना है ना तो मुझे ही करना है ये अगर करना है ना तो मुझे ही करना है ये सिफ़ एक line नहीं है ये एक ना life की philosophy है अगर इस line के एक एक word को एक एक word को अगर आप believe करना start कर देंगे ना और इस line को आप अपनी life में apply करना start कर देंगे आपकी life में positive changes आने शुरू हो जाएंगे आप responsibility ले लेंगे अपने actions की तो आपकी life में इतने बहतरीन changes आएंगे जिसका आप अंताजा भी नहीं लगा सकते आपके पास एक बहुत ही special power है आप जो भी है आपको English आती है आपको English नहीं आती है आप काले है, आप गोरे है आप अमीर है, आप गरीब है आप लड़की है या आप लड़के है आप कुछ भी है पर आपके पास एक बहुत ही special power है वो power है बदलने की the power to change today सोना इस temptation को जाने दो जो temptation आपको मजबूर करती है किसी और को blame करने अपनी गलतियों का बोज किसी और के साथ डालने ताली एक हाथ से नहीं वज़ती है अगर किसी ने आपको कुछ advice दी आपने follow गी तो गलती तो आपकी भी है कुछ भी होता ना कोई भी गलती होती है तो please उसकी responsibility खुद लो जब आप अपनी गलतियों का बोज किसी और के साथ पर पाते है तो क्या होता है आपका subconscious mind होता ना वो चीज़े adapt करना शुरू कर देता है वो believe करना शुरू कर देता है कि यह गलती उसी की थी तो future में जब आप सेम गलती करने जा रहे होंगे तो आप कुछ सीखे नहीं होंगे उस गलती से और वो दुबारा repeat करने के chances बढ़ जाते है और वहीं दूसरी और जब आप अपने actions की responsibility लेते हैं तो क्या होता है आप अपनी गलतियों से सीखते हैं आप grow करते हैं और बहुत कम chances हो जाते हैं कि आप उस गलती को repeat करेंगे future छोड़ो यार आप वोना एक छोट एस example से समझाता हूँ दो समुदरी जहास एक ही जगा से निकलते हैं एक ही पानी में निकलते हैं एक ही हवा के रुख में निकलते हैं पर दोनों अलगलग direction पर पहुँचते हैं ये कैसे? Because वो समुदरी जहास कहां पहुँचेगा ये कोई हवा का रुख decide नहीं करता ये कोई पानी decide नहीं करता ये कोई समुदरी जहास decide नहीं करता ये decide करता है उसका sailor ऐसे ही आप अपनी life के sailor है कोई boss, कोई parent, कोई friend, कोई circumstances ये decide नहीं कर सकता कि आप कहां जा रहे है Of course, तुफान आएंगे पानी अपना बहाव बदलती रहेगी हवा का रुख बदलता रहेगा पर आप कहां जाना चाहते हैं आपको हमेशा याद होना चाहिए आपको हमेशा अपनी मंजल याद होनी चाहिए आपका काम क्या होना चाहिए as a sailor कि constantly अपने आपको push करें constantly वो efforts करें जिससे आप उस direction में जा पाए जिससे आप अपनी destination तक पहुंच सकें कॉपना यार, blame करना छोड़ दो भूल जाओ आप कहां से हो आपको इंगलिश आती है, आपको नहीं आती है शहर छोटा है, शहर बड़ा है लड़की हो, लड़के हो या फिर काले हो, या गोरे हो, जो भी हो या just take the responsibility of your actions और हमेशा ये line याद रखना कि ये अगर करना है ना तो मुझे ही करना है कर दो मुझे ही करना है